इतिहाद न्यूस को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूस मैं आप सब भी का खेर मतना हूं यहाँ पर एतजाद जारी है आल इंडिया वेजिटेबल फेडरेशन की जानिब से जो हकोमत की जानिब से स्कूलों में बच्चों को अंडे देने का जो एक मन्जोर किया है फैसला लिया है रियासती हकोमत ने उसके खिलाप एतजाज है और वो हुकुमत के खिलाप अपने आवाज को बुलंद करते हुए ये कह रहे हैं कि अगर इस तरह के फैसले लिए गए तो कभी मुल्क जो है वीश्व गुरू नहीं बन सकता लिहाजा इनके जिम्यदारान हैं और वो बहुत घुसे में हैं नरंदर मोधी हुकुमत और साथ में बसावराजबों मई की करनाटक सरकार एक बहुत बड़ा घलत योजनाच जारी किया है उन्होंने सोचा हम जो करेंगे वही होगा अपन मनमानी से सरकार नहीं चलती है दुरंत ये है करनाटक में मेजार्टी है लिंगाए धर्म के लोग लगबक तीन करोड लोगों के उपर हम है और दूसरा जैन समाज है जैन धर्म के लोग है ब्रामन समाज है इसकान है वारे अरिवशी कम्यूनिटी ये सब लोगों का वोट से ही अभी उनका सब्ता बना हुआ है उन्होंने सोचा होगा अंडा देने से अंडा किलाने से बहुत वोट मिल जाएगा ये गभी नहीं होने वाला है हमने सोच करके बाजापा सरकार को सपोर्ट दिया तकि ये लोग गूर अच्छा काम करेगा पर तमाशा ये हो रहा है जब दो बार करनाटी के अंडे इतना हलचल मचा हो अंडा के मामले में फिर ये अंडा के पीछे सरकार क्यों पड़ा दूस्त तीसरी बात कि ये खुद बाजापा के सरकार है उसी समय बीजेपी ने हमारे बदद किया बंद करवाया पर तो फुल मेजार्टी है बसुराज बंबाई के सरकार बिना सोचे एक दम अंडा किलाने के चालूई कर दिया निशा मलेक तरिक से और मजा किया है पहले बीजेपी सरकार इसको प्रस्ता भी नहीं लाना था और दूसरा बात कोई करनाटिक में आंदों नहीं किया थी कि हम अंडा चाहिए कुई किसी ने भी नहीं बोला किसी ने भी नहीं पूछा फिस जबर्दस उन्होंने अंडा देना का शुरू करवाय माननिय बसराज बंबाई जी भारतर जनता पक्षे के सरकार के नेतागन और पार्टी के नेतागन आप लोग हमको धोगा कर रहे हैं हमारा से वोट भी लिया और नोट भी लिया सक्था में आ करके, हमका रक्षान ना करते हुए हमार उपर आक्रमन कर रहे है और हमारा बच्चों में भिकाड रहे है और हजार सालों क्म संप्रदाई को धर्म को ओपर मार्क आपने क्या आगाज किया है इसलिए आज अंती में चेतावने देडे है, हम ने हास से निवेदन किया था, अभी निवेदन की बात नहीं होगा, आज जितना जल्दी हो से कि उत्ना जल्दी अंडा को तुरंत बंद कीजिए, अगर आप अंडा भी नहीं बंद करा हेंगे, अंडा के मतले साकार भी नहीं के लिए अलग शाकारी स्कूल और अंगनवाडी खोलो वी वांट सेपरेट विजिटेरी स्कूल और अंगनवाडी वी डोंट वांट सेंड अवर बच्चे चिल्डरन टो वेक सप्लाइं स्कूल यह निम्मर ने उन्हें एक बात है दूसरा बात है सपोज अंडा भी नहीं बं भावनाइब हमने स्वादा के बात प्रणय करेगा यह यहीं आ तुमको निर्नाम करेगा यह सरकार नहीं आगा भाजापे का यह चॉल Карम नहीं बाताते हैं धर्म का जो मट़ पीटा दिपत्यों किस्तान में धर्मिक सानों में संतों के हास जो सरकार ने विवश्दा बना रहे हैं अम कभी सहर नहीं करेंगे आज ना कल कल ना परसोस इस बारतिय जनतापक्ष केवल करनाटिक में ही नहीं सेंट्रल को भी बहुत बढ़ा मार खायेगा नरेंदर मोदी जी तोड़ा इस तरह ध्यान दीजिए करनाटिक में जो मौनापली चर रहे हैं आप चुपचाप देखते रहेंगे बाद में आगको अभी तक्रिफ होगा अपने बचों को अंडा देने से अंडा क्या साकारी नहीं अंडा पैदा कैसा करते हैं और ट्री फार्रम में इंजेक्शन देके उसको जो पैदा होता है उसमें कितनी बीमारी आउते हैं डीडीटी बीमारी डीडीटी जहर आता है पॉलोष्टर बढ़ता है जिससे बचों को अगर जाएगा तो हाट अटेक आएगा और वह कुरूल कुरूलिटी आजाएगी उनके अंदर बड़े होके टरिस्ट बन जाएंगे तो यह सरकार क्या चाहती है कि आगे जाके हमारे बच्चे सब अंतकवादी बनें बसो राज बोमाया तो कर रहा है तो वही तो हम उसका विरुद्ध कर रहे हैं उनके बच्चे तो अंडे नहीं भ Этот ऑफ उसको बनाना है उनको और इस तरह से अंतकवादी पैदा करना एक देश में इस्तरका काम कर रहे है अगर बच्चों को पढने के लिए इसकुल ख companion अटोड़ना उसको गरम करना उसको वो यह तरहें यह सफाइव करेंगे ऊइसका यह करेंगे सारा दिन वह काम करेंगे उपा लेंगे वह सब काम सरकार को वापस लाओ यूदि उर्प आने 2007 में बंद करवाया था कैसा काम कर रहे है बहुत न्याई कर रहे है वो धरम में समझते होते है ना वो तो खुद ही मटा खाते है तो वो तो समझते ही नहीं है ना खाली नाम के लिए है वो तो भोजन का परपस क्या है भगवान बोलते हैं अब भगवान से बढ़कर नियम किन से सुना जाए, वग्यान से सुना जाए, लोगों से सुना जाए, भगवान जानते है कि नियम क्या है, और भगवान के नियम ही समाज के लिए स्वाव लंबी के लिए दृष्टी है, और स्वायम मोधी जी ने दुनिया बर में भी गिता बाड़ते हैं भारतिय संस्कृति को दुनिया को सिकलाना चाहते हैं यदि इस तरह से भारत में होगा तो हम क्या संदेश देना चाहते हैं और कोई मुक्य मंत्री को निरने ले लेते हैं तो हो सकता है मुक्य मंत्री को सरकार से धन आया हो या अंडे बेजने वालों ने पैसा दिया हो इससे सारी लोगों को क्यों बली दे रहे हो कोई अंडे बेचने वाला या मंत्री नहीं रहना लेना चाहिए यह भारती संस्कृति मोधी जी जाकर काशी विश्वनाद मंदिर में यही तो सिकलाना चाहते हैं भारती संस्कृति को आपको नहीं लगता कि यह जो नेता लोग है करते कुछ हैं और करते कुछ हैं इसलिए तो हम विरोध कर रहे हैं अगर फैसला वापिस नहीं लिया गया तो हम अपना वर विरोध करते रहेंगे तो इसलिए हम सरकार से विरोध करते हैं और इसको विरोध करते हैं कि इसको कर रहा हैं कि उनकी मजभब को पामाल कर हैं उन्होंने यह भी कहा सक्त नाराजगी भी देखी जा रही है और उन्होंने बसरजज मममई और नरेंदर मुदी के खिलाभ भी उन्होंने अपनी आवास को बुलंद करते हुए कहा कि आप प्राम मंदिर को बचाने के लिए निकले हैं लेकिन यहां पर तो घरों में अपने धरम को ब्रश्ट करने का काम यह भाजपा हुकूमत कर रही है लिहाजा अगर यह अंडे खिलाने का जो बच्चों को फैसला लिया गया है हुकूमत की जानिब से अगर यह फैसला वापिस न कार को भी दिये देखते रहे इत्याद नों शुक्रिया अल्लाफिस